नमस्कार, मैं प्रीतम कुमार, आप देख रहे हैं Bolo Zindagi और अ, इस वक्त हमारे साथ हैं एक Bihar से उभरते हुए अ, कलाकार, सितारा कह सकते हैं, जो आने वाले दिनों में यकीनन वो एक बड़े सितारे के तौर पे उभरेंगे, ऋषभ त्रिवेदी। आपका बहुत बहुत स्वागत है Bolo Zindagi.
हेलो।
अ, ऋषभ जो है बेसिकली Patna के रहने वाले हैं और अभी फ़िलहाल ये अ, मुंबई में रहते हैं। अ, चूँकि अ, ब- बहुत अच्छे एक जो सीरियल है, अ, क्या नाम है उस सीरियल का?
Dharmyoddha Garud.
Dharmyoddha Garud, जो सोनी सब पर आती है, उसमें अच्छे किरदार में ये हैं। किस किरदार में हैं आप?
मैं प्ले कर रहा हूँ वासुकी।
वासुकी।
महादेव के गले में जो सांप है ना, उनको वासुकी बोलते हैं।
तो आप वो वासुकी बने हैं।
जी हाँ।
अ, कितने बजे से ये शो आती है?
शाम के सात बज के तीस मिनट पे।
यानी साढ़े सात बजे अ, ये शो सोनी सब पे आप देख सकते हैं और अब देखेंगे तो ऋषभ भी दिखेंगे वहाँ पर, ऋषभ की एक्टिंग भी दिखेगी, क्योंकि Patna का जो कलाकार होता है उसमें एक अलग एनर्जी लेवल होता है। आ, एक्शन हो या माइथोलॉजिकल सीरियल हो या रोमांटिक हो, हर चीज़ में बिहारी आर्टिस्ट जो हैं वो कहीं ना कहीं झंडे गाड़ देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये तो सीरियल की बात हो गई। अ, अच्छा ऋषभ, मैं आपसे ये बात पहले पूछा, पूछूंगा कि आपने एक्टिंग में कुछ, कुछ क्लास व्लास ऐसा कुछ स्कूलिंग वगैरह कुछ किया था क्या?
मैंने वर्कशॉप्स किए हैं, ऐसा कोई थिएटर नहीं किया, वर्कशॉप्स बहुत सारे किए हैं, वो भी किया लॉकडाउन के पीरियड में, because वो टाइम मेरे को तब मिला कि खुद में मैं घुस सकूँ, देख सकूँ कि मेरे अंदर वो कीड़ा है कि नहीं एक्टिंग का। Because acting कोई आपको सिखा सकता नहीं है, एक्टिंग आपके अंदर ही होता है छुपा, आपको खोजना पड़ता है। तो मैंने वही किया पूरे लॉकडाउन में दो साल। और उसके पहले मुझे एक ब्रेक मिला था जो कि था 2020 जनवरी में MTV दिल बीट्स के लिए, और तब जाके मेरे को फील हुआ कि मेरे को एक्टिंग में ज़्यादा मज़ा आता है Modeling से, Modeling के अलावा। तो उस, उसके बाद मेरे को एहसास हुआ कि एक्टिंग ही है जो मेरे को आगे करना है और मैं एंजॉय कर रहा हूँ और मैं उसमें अलाइव फील करता हूँ।
और तब तक जो आपने पढ़ाई कर रखा था इंजीनियरिंग का, उसकी
वो तो कब का ही छोड़ दिया था पढ़ाई, because जब से मैंने Model-, Modeling ऑप्ट किया है वो पढ़ाई छूट चुका है। लेकिन एक्टिंग में आने के बाद समझ में आया कि भाई बहुत पढ़ाई बाकी है अभी, because हमें स्क्रिप्ट मिलते हैं, मेकअप करते करते आपको बीस-बीस पेज का स्क्रिप्ट को पढ़ना होता है, पढ़ना होता है, तो पढ़ाई चली रही है, <laughs> पढ़ाई छूटी नहीं है।
तो फिर आपने, अ, अ, Modeling की, अ, शुरुआत आपने किया।
जी हाँ।
Modeling के बाद फिर कुछ, अ, पेपर एड्स मिले, फिर कुछ, अ, ब-, टीवी एड भी मिले, आपने सब ऐड भी किया।
मैंने प्रिंट शूट्स बहुत सारे किए, एड शूट्स किए, डिजिटल भी किया है, बैनर शूट्स भी किए, पोस्टर शूट्स भी किए।
जी, और काफ़ी बड़े-बड़े ब्रांडों में, अ, इन्होंने किया, जैसे कि फैंटा हो गया, आप कपड़ों में बोले तो अरविंद हो गया,
शॉपर्स स्टॉप हो गया, अरविंद मिल्स हो गया, लाइफस्टाइल हो गया, फैब इंडिया हो गया, अ, का ये जी क्यू के लिए किया मैंने, कलर प्लस का हो गया, और ऐसे ऐसे बहुत सारा नाम मेरे को याद नहीं आ रहा अभी।
बहुत सारे ब्रांड्स है बिल्कुल। तो आपने, अ, कोई प्लानिंग तो थी नहीं आपकी, अ, पढ़ाई के दौरान कि हाँ अब मैं इस लेवल के बाद या इस स्टैंडर्ड के बाद मुझे एक्टिंग करना है, ऐसा कुछ प्लान तो था नहीं, ये सारा कुछ अनप्लान हुआ?
कोई प्लान नहीं था। ऐसे सब बच्चे का ड्रीम होता है ना कि मुझे बड़ा होकर Actor बनना है, हीरो बनना है, डांस करना है। मेरा कोई प्लान नहीं था। मेरा प्लान था बस पढ़ाई करो, इंजीनियरिंग करो और जॉब करो। लेकिन वो पढ़ाई करते करते मेरे दोस्तों ने, एक्चुअली वो मैं नहीं था, मेरे दोस्त लोग थे जिन, जिन बोला भाई तुम तुम Modeling क्यों नहीं करते, अच्छी खासी बॉडी है, अच्छे दिखते हो, Modeling करो। तो ये मैं नहीं था, मेरे दोस्त थे।
जिन्होंने आपको
हाँ, वो मेरे तीन चार, चार दोस्त थे, उन्होंने मेरे को बोला कि यार तुम Modeling कर, Modeling कर, अच्छी पर्सनालिटी है, Model बन जाएगा, Model बन जाएगा। तो वो ये मैं नहीं था, ये वो थे, उनने मेरे को पुश किया और तब जाके मैंने डिस्कवर किया कि यार हाँ मज़ा तो आ ही रहा है।
वाकई आपके जैसे दोस्त ना सबको मिले, ठीक है? क्योंकि आजकल बहुत सारे दोस्त ऐसे भी होते हैं जो लोगों को होता है बहुत मोटिवेट करते हैं, बहुत डिमोटिवेट करते हैं। तो ऐसे जो दो भी दोस्त हैं, आप इनके दोस्तों जैसा बन जाइए ताकि और लोगों की लाइफ में जो है आप बनाने में आपका हाथ रहे। तो आपने तो तय कर लिया था कि अब मुझे एक्टिंग करना है या जो कुछ भी करना है अब एक्टिंग फील्ड में ही करना है या Modeling में करना है। घर वालों को तब तक पता नहीं था।
घर वालों को मैंने जो बॉम्ब ब्लास्ट किया दिवाली के पहले घर पे आके, कि डैडी को बोला कि डैडी मेरे को अब Modeling करना है। डैड थे कि बेटा अब तो जॉब करेगा जो भी करेगा। मैंने कहा मेरे को Modeling करना है। तो डैड एकदम गुस्सा हो गया कि क्या पागल हो गए हो क्या, जो करना करो जाओ भाड़ में जाओ, जो हमारे यहाँ Bihar में कहते हैं जाओ जो करना करो, मेरे को मतलब नहीं है, जो, जो करना करो।
कहते हैं।
तो सेम मेरे घर पे भी बॉम्ब फटा और मैंने बोला हाँ चलो ठीक है, because मैं बचपन से था एक बहुत ज़िद्दी बच्चा कि जो मन में आया वो करूँगा। तो तब भी अब भी मैंने वही किया। लेकिन फिर इनिशियली डैड ने सपोर्ट कर, डैड सपोर्ट हमेशा कर रहे थे, because वही थे जो मेरे को पैसे भेज रहे थे, मेरी बात सुन रहे थे, मेरी हार मेरी जीत पे मेरे डैड मेरे मॉम हमेशा वही थे, तो सपोर्ट तो चल ही रहा था। बट जब मैंने कुछ काम करना शुरू किया, उन्होंने देखा कि हाँ जो मेहनत रंग ला रहा है, तो उनको कॉन्फिडेंस बिल्डअप हुआ कि हाँ ये कुछ कर जाएगा, कुछ पुल ऑफ कर लेगा। उसके पहले हाँ चलो ठीक है देखते हैं, देखते हैं क्या कर लोगे, because हमारे फैमिली में होता है ना कि सब लोग देख रहे हैं अच्छा Modeling कर रहा है तो क्या करेगा, अभी देखते हैं, हम भी बैठे पड़े हैं, तो वो वाला सीन था।
फिर आपने जवाब कैसे दिया?
जवाब मैंने दिया नहीं, लोगों को दिख गया, मैंने दिखा दिया।
लोगों को देख कहते हैं सक्सेसफुल लोगों का जो है काम बोलता है, खुद की जुबान से बोलने की ज़रूरत नहीं है।
हाँ, तो जब जवाब जिसको देना था वो उन, उन्होंने खुद मेरे बाप को फ़ोन किया कि आपके बेटे को यहाँ देखा वहाँ देखा, तो I think जवाब वही होता है मेरे, मेरे हिसाब से।
अब तो आप सड़कों पे भी दिखते हैं बड़े-बड़े होर्डिंग में।
हाँ, अभी Patna में वापस दिखने वाले हैं, अभी आने वाला है हमारा इंडियन टैलेंट का एक शूट किया था हमने विंटर कलेक्शन का, तो अभी दिखने वाला है बहुत जल्दी।
चलिए, तो उसके बाद दोस्तों का मतलब क्या रहा? दोस्त आपसे पूछते होंगे कि भाई अब आपकी ऐसी पर्सनैलिटी है, आप, आप आपको किसी आपके फ्रेंड्स ने सजेस्ट किया और आप वहाँ चले गए और बहुत कम दिनों में आपने बहुत अच्छा अच्छे लेवल पे चले गए। तो ये ये अचानक से होता है या वाकई ये होता है मुंबई जाने के बाद ऐसा सबको मिल जाता है अपॉर्चुनिटी?
मुंबई जाने के बाद ना एक ये मिथ है कि आप बॉम्बे जाओ Mayanagri और खो जाओगे। मैं बोलता हूँ जाने के पहले तैयारी करो, पहले खुद को ढूंढ लो जहाँ हो, अपने गांव में हो, किसी डिस्ट्रिक्ट में हो, किसी अलग शहर में हो, कंट्री में हो, पहले खुद को ढूंढो, उसके बाद बॉम्बे जाओ। Because Bombay बिना तैयारी के जाना मूर्खता है मेरे हिसाब से। Because मैं बॉम्बे जाने के पहले दिल्ली रहा हूँ दो साल, तो मुझे पता है कि दिल्ली में मैंने ग्रूमिंग किया खुद का। बॉम्बे आने के बाद बहुत तैयारी की है, बात करने का तहजीब, खाने का तहजीब, चलने का तहजीब, उठने का, बोलने का, कितना बोलना है, कब चुप रहना है, ये सब जानना बहुत ज़रूरी है। और मेरे को लगता है कि टाइम आपको सब सिखाता है, बट लेकिन आपको आंखें और दिमाग खोल के रखनी पड़ेगी।
पेशेंस बहुत ज़रूरी है इस फील्ड में।
पेशेंस तो आपका होना चाहिए हर मील के साथ। ब्रेकफास्ट किया पेशेंस साथ में, लंच किया साथ में पेशेंस, स्नैक्स किया साथ में पेशेंस। पेशेंस तो आपको होना ही होना है।
यही चीज़ नहीं होता, यही चीज़ आजकल के जो लोगों में पेशेंस बहुत जल्दी नहीं मिल पाता उन्हें और वो चाहते हैं कि अगर आज मैं अ, ब स्कूल से या फिर क्लास से जैसे ही ड्रॉप हो गया, अब मुझे फ़िल्में चाहिए भई।
नहीं, मैं सारे जितने भी स्टूडेंट्स उनको इतना ही, मेरे भी कज़न हैं सबको इतना ही बोलता हूँ कि देखो पढ़ाई मत करो मार्क्स लाने के लिए, पढ़ाई करो नॉलेज के लिए। ये बुक पढ़ के कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन आप पढ़ रहे हो समझो उस बात को। मैं सबको ये बोलता हूँ कि आप बस अच्छे मार्क्स ला रहे हो। मैंने भी लाया था टेंथ सिक्स जी टेंथ में, उसका मैं कुछ नहीं कर रहा हूँ आज के डेट में, लेकिन जो चीज़ मैं सीख रहा हूँ बाद में लोगों से वो बहुत काम आ रही है। तो समझना बहुत ज़रूरी है। जो जहाँ हो आप वहाँ पे मौजूद रहना, आंखें खोल के, बहुत ज़रूरी है।
आगे का क्या प्लान है? आगे कुछ और भी अ, म बड़े सीरियल्स या ब एड्स कुछ मिलने वाले, कुछ तैयारी है आप?
अब जो है कि समुद्र में कूद गए हैं और स्विमिंग भी थोड़ा बहुत सीख ही लिया है, तो बस अब तैरना है अब ये बस।
तो कोई भी मछली हाथ में आ जाए।
हाँ, मछली को देखना है, उससे दोस्ती करनी है, खाना नहीं है उसको, बस तैरना है तैरना है। अब जहाँ निकल गए सो वहाँ निकल गए, वो प्लान है।
नहीं, लेकिन मुंबई जैसे समुद्र में कुछ मछलियों से बचना भी होता है।
वो हर जगह ही है, बॉम्बे ही नहीं है। पता है ये ये हम जैसे लोगों ने वो बना दिया कि बॉम्बे बहुत मायानगरी है, मायानगरी है। मैं तो कहता हूँ माया हमारे अंदर ही है और नगरी भी हमारे अंदर ही है। पहले अंदर झांको, देखो और अंदर से ही बहुत कुछ सीखने मिलता है। Because अभी मेरी उम्र जो भी है, हम मैंने इतने साल में कुछ देखा ही नहीं, सीखा ही नहीं। मुझे लगा कि जो आसपास है बस वही सच है, वही झूठ है, लेकिन मेरे अंदर ही बहुत कुछ है जो मुझे पता ही नहीं था, जो मैं खोजा, जाना, समझा और उसके बाद लाइफ का जो अप्रोच है मेरा बदल गया और मुझे बहुत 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 चीज़ें मिली उसके बाद लाइफ।
सर ये सब मैं एक चीज़ को मैं आपसे डिस्कस करना चाहूँगा, मुझे पता नहीं ये उचित है या अनुचित है, बट मेरे मन में अभी आया है तो मैं आपसे पूछ रहा हूँ। जैसा कि आपने कहा कि लॉकडाउन के दौरान आपके मन में ये सब चीज़ें आई कि मैं एक्टिंग फील्ड में जाऊँ या Modeling फील्ड में जाऊँ, मुझे मुंबई जाना है और उसी अ, लॉकडाउन के इर्द-गिर्द की बात है जब Sushant Singh Rajput की घटना हम लोगों के सामने आई थी, तो आपने देखा, क्या समझा?
मुझे याद है मैं उस समय लंच कर रहा था, मेरी मॉम को फ़ोन आया कि ऐसा ऐसा हो गया, तो मुझे बिलीव नहीं हुआ पहली बात। मैं न्यूज़ खोला, देखा ये हो गया है और मैं शॉक में था बिल्कुल, because मैं उनको देखता था, उनके इंस्टाग्राम को फॉलो किया करता था, वो उनके थॉट्स सब चीज़, तो मैं बेसिकली मैं शॉक में था और मेरे को लगा कि क्या हो गया है। और मेरा ये कहना कि किसने किया है नहीं किया है ये सही नहीं होगा, because मुझे पता ही नहीं है।
बिल्कुल।
हम आप मैं भी आपकी तरह हूँ, मैंने भी न्यूज़ सुना है, देखा है और जो समझा है, बट क्या बोल सकते हैं, सैड सैड डे था वो, एक ब्लैक डे था हमारे इंडिया के लिए।
उसके बाद लोगों ने कहा कहना शुरू कर दिया कि नहीं अब Bihar वालों को Bihar वालों के अंदर हिम्मत टूट जाएगा, बहुत लोग शॉक्ड हो जाएँगे, ये सपने देखना छोड़ देंगे। लेकिन ऋषभ हमारे साथ आज बैठे हैं, इन्होंने सपने देखा नहीं, नहीं छोड़ा और सपने देखा, सपने को पूरा भी किया। तो ये चीज़ मैं बताना चाहता हूँ कि उस घटना से लेकर के जो मन में डर है मुंबई को लेकर के,
डर कभी नहीं था, अब और हौसला बुलंद हो गया है कि एक भाई नहीं दूसरा सही, तीसरा सही, चौथा सही, ऐसे ऐसे बहुत लोग आएंगे, तो डरने की तो बात ही नहीं है। और हम बिहारी लोग कहते हैं हम डरते नहीं है, एक बिहारी सब पे भारी, जो हमारा सुनते हैं बचपन सुन के बड़े हो गए हैं, सबको सुनाते हैं इस बार कि एक बिहारी सब पे भारी, तो डरने का तो बात ही नहीं है।
चलिए बहुत अच्छा। अ, ऋषभ, आप, आप, आपको लगता है कि जो च-, जिन कामों के लिए आपको मुंबई जाना होता है, दिल्ली जाना होता है, वो काम आपको Patna में भी मिले?
I hope ऐसा मिले, because मेरे दोस्त हैं जो रांची में रहते हैं, कोलकाता में रहते हैं, वो अपने शहर में काम करते हैं, तो मैं उनको बोलता हूँ भाई तुम लोग कितना सही है यार, तुम्हारा ना रेंट लगता है, ना बिजली बिल लगता है, ना खाने का है, सब कुछ घर वाले करते हैं। और बट I hope ऐसा हो, I wish कि कभी ऐसा हो।
चलिए ऋषभ, बहुत बहुत धन्यवाद आपका हमारे साथ बातचीत करने के लिए, और हम विशेष भी करते हैं आपके लिए कि आप बहुत ऊपर जाएं, एक दिन ऐसा दिन आए कि हम आपसे टाइम मांगे और आप ऐसे इंटरव्यू ना दे पाए हमें, ठीक है, ये विशेष है हमारे आपके साथ। बहुत बहुत शुभकामनाएं आपकी।
Thank you sir.